पाठ चार, शिक्षा का महत्व। किसी नगर में आशीष नाम का एक शरारती बालक रहता था। आशीष खेलकूद में सबसे आगे, पर पढ़ाई में सबसे पीछे था। परिवार में सब अक्सर उसे समझाते, पर उसके कानों पर जू तक न रेंगती। उसे समझ नहीं आता था कि सभी लोग उस पर पढ़ाई के लिए ज़ोर क्यों डालते हैं। आशीष की परीक्षाएँ शुरू हो गई थी। मम्मी पापा ने उसे पढ़ाई में मन लगाने के लिए कहा, लेकिन वह कहाँ मानने वाला था। उसके पापा ने गुस्से में उसका बाहर खेलना बंद कर दिया। आशीष अब दिन भर अपने पालतू कुत्ते जैकी के साथ घर में ही खेलने लगा। परीक्षाएँ समाप्त हुई और रिज़ल्ट निकलने का दिन आया। फिर वही हुआ जिसका सभी को डर था। आशीष सभी विषयों में फेल था। शाम को उसके पापा ने उसे खूब डांटा। वो रात भर रोता रहा। उसने निश्चय किया कि वह अब घर में नहीं रहेगा। सुबह वह सबसे पहले उठा, चुपचाप अपना सामान बैग में रखा और अपने प्यारे कुत्ते जैकी को लेकर घर छोड़कर चल दिया। चलते चलते वह काफ़ी दूर पहुँच गया था। थककर वह एक झोपड़ी के पास जाकर बैठ गया। झोपड़ी एक बेहद गरीब परिवार की थी। परिवार का मुखिया अपनी पत्नी से कह रहा था, आज तो घर में खाने को कुछ भी नहीं। पता नहीं कब तक ऐसे ही भूख और गरीबी में रहना पड़ेगा। उसकी पत्नी बोली, आप चिंता न करें। जब हमारा बेटा पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बनेगा, तब हमें खाने पीने की कोई कमी नहीं होगी तथा सभी सुख सुविधाएँ भी होंगी। तभी आशीष की दृष्टि झोपड़ी के एक कोने पर पड़ी। उसने देखा कि एक छोटा लड़का लालटेन की रोशनी में बैठा पढ़ रहा था। यह सब देखकर आशीष की आँखों में आँसू आ उसने सोचा, इतने अभावों के बाद भी ये लड़का कितना मन लगाकर पढ़ रहा है, ताकि इसके घर वालों को कोई कष्ट न हो। उसी समय आशीष ने निश्चय किया कि वह भी खूब मन लगाकर पढ़ेगा और बड़ा होकर गरीब बच्चों की शिक्षा में मदद करेगा। अब वो जल्दी से जल्दी अपने घर पहुँचना चाहता था। घर में सभी उसका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। घर आके उसने सारी घटना बताई और मन लगाकर पढ़ने की बात कही।